हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही स्पेशल रेमेडी और बहुत ही सिंपल रेमेडी शेयर करूंगी, जिसका इस्तेमाल करके आप जो है अपने आईब्रो के जो हेयर्स हैं उनको रीग्रो करके उन्हें घना बना पाएंगे। दोस्तों, आईब्रो घनी सबको अच्छी लगती है, लेकिन काफ़ी लोगों की जो आईब्रोज के बाल होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा छोटे और कमज़ोर होते हैं, जिससे उनकी जो आईब्रोज है वो बेजान लगती है। और जिनको अच्छा दिखाने के लिए वो जो है मेकअप इस्तेमाल करते हैं, आईब्रोज पे काजल लगाने लग जाते हैं, उनको भरने लग जाते हैं, जिससे कि आपकी जो आईब्रोज है वो काफ़ी फेक लगती है और वो नेचुरल लुक नहीं मिल पाता है, जिससे आपके हाथ सिर्फ निराशा लगती है। लेकिन दोस्तों, मैं आप लोग के साथ एक बहुत ही अच्छी रेमेडी और बहुत ही कारगर रेमेडी शेयर करूंगी, जिससे आप जो अपनी आईब्रोज के बालों को नेचुरली घना बना पाएंगे और उससे सुंदर बना पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की ये स्पेशल रेमेडी शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में बने नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए, ताकि जब भी मैं ऐसी कोई खास रेमेडी लेकर आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो नुस्खे में जो पहली चीज़ आप ऐड करेंगे वो है दोस्तों प्याज। प्याज को दोस्तों आपने सुना होगा कि बालों को लंबा घना बनाने के लिए प्याज बहुत ही अच्छे तरीके से काम करती है। लेकिन क्या दोस्तों आपने कभी सोचा है कि ये जो है आपकी आईब्रोज के बालों को भी घना बनाने के लिए बहुत ही इफेक्टिव तरीके से वर्क करती है। तो यहाँ पर हम प्याज का इस्तेमाल करेंगे। आप आगे देखें कि इसका इस्तेमाल हम किस तरीके से करेंगे। वीडियो को दोस्तों लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसके साथ साथ हम और भी बहुत बेहतरीन इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करेंगे जो घर में आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगे और हंड्रेड परसेंट वर्किंग होंगे। तो यहाँ पर प्याज को आपको जो है छील लेना है और इसके बाद इसे जो है पीसीज में कट करके पीस लेना है। पीस लेने के बाद आपको जो है प्याज का पेस्ट कुछ इस तरीके से मिल जाएगा। यहाँ पर आपको एक चम्मच प्याज का ये पेस्ट ले लेना है। अब जो दोस्तों आपको नेक्स्ट इंग्रेडिएंट इसमें लेना है वो है दोस्तों एक चम्मच नारियल का तेल। ये दोस्तों जमा हुआ था, मैंने इसे थोड़ा सा पिघला लिया है ताकि नुस्खा तैयार किया जा सके। नारियल का तेल भी दोस्तों बहुत ही इफेक्टिव तरीके से काम करता है आपकी आईब्रोज के बालों को घना बनाने के लिए। और फिर इसके बाद जो हम आखिरी चीज इसमें ऐड करेंगे वो है दोस्तों वैसलीन। वैसलीन की मात्रा देखिए, आपको थोड़ी सी मात्रा में वैसलीन को ले लेना है और फिर सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिला लीजिए। इस तरीके से आपको जो है इसे मिला लेना है और जब आप इसे इस तरीके से मिला लें तो ये इस तरीके से आपका जो नुस्खा है वो बनकर तैयार हो जाएगा। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसका इस्तेमाल किस तरीके से करना है। अपनी आईब्रोज पे इसे इस तरीके से आपको जो है मसाज करके लगा लेना है। अच्छे से आपको जो है अपनी आईब्रोज पे मसाज कर लेना है कम से कम 10 से 15 मिनट तक।
और उसके बाद इसे ओवरनाइट इसी तरीके से छोड़ देना है। हफ्ते में सातों दिन इसका इसी तरीके से इस्तेमाल करने से आप देखेंगे आपकी जो आईब्रोज के बाल हैं वो कितने ज़्यादा घने हो जाएंगे और आपकी जो आईब्रोज है वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगने लगेगी। तो दोस्तों ये था मेरी तरफ से आप लोग के लिए आज का नुस्खा। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।